2024 तुला राशि वालों के लिए कैसा जाने वाला है, आज हम इसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। नमस्कार, मेरा नाम है vedansh Vallabh, astrologer and numerologist. आज मैं आपको बताने वाला हूं 2024 में जनवरी का महीना तुला राशि वालों का कैसा जाएगा। इसको हम आराम से डीप में समझेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं टेंथ हाउस। टेंथ हाउस होता है आपके कर्म का। तो यहाँ पर हम दो चीजों को डिस्कस करेंगे, करियर और रिलेशनशिप। तो सबसे पहले जो आपका टेंथ हाउस है आपके कर्म का है, तो कर्म कैसा रहेगा। टेंथ हाउस में अगर आप देखें तो कोई भी अशुभ प्रभाव नहीं आ रहा, राहु का अशुभ प्रभाव आ रहा है। तो मैं आपको कहूंगा कि अपने आ, करियर के स्थान में झूठ नहीं बोलना। अगर आप झूठ बोलते हैं तो करियर आपका खराब हो सकता है जनवरी के महीने में। कुछ कुछ चीजों का ध्यान रखें, बस आपको आपका रिलेशनशिप, आपका करियर बढ़िया रहेगा कुंडली के अनुसार। तो राहु का प्रभाव जब यहाँ पे आ रहा है तो झूठ आपको नहीं बोलना है। और ये 18 महीने रहेगा वैसे तो, क्योंकि आपको पता है ये तीस नवंबर के बाद राशि परिवर्तन हुआ है राहु का, तो इस चीज का आप ध्यान रखें। बाकी हम बात करते हैं आपकी इनकम के बारे में। तो इनकम के उप का जो प्लेनेट है सूर्य ग्रह थर्ड हाउस में बैठा हुआ है मंगल ग्रह के साथ, तो टू इलेवन का योग बनता है आपका धन का। अब मैं इसको भी अब अपनी जगह लिख लेता हूँ। तुला राशि, मैंने ये चार राशि वो लिखी है जिनके करियर में ग्रोथ होने वाली है, ठीक है, जनवरी के महीने में। अगर आप, मैं आपको एक एक चीज बताता हूँ, अगर आप किसी सॉफ्टवेयर कंपनी में है, किसी ईमेल से रिलेटेड किसी कंपनी में है, ईमेल चेक करते हैं, या किसी ट्रैवल से रिलेटेड कुछ काम करते हैं, या कोई आ, ऐसा काम करते हैं जो हॉबी से रिलेटेड कोई भी आपकी हॉबी हो, ठीक है। थर्ड हाउस जो होता है हमारा कम्युनिकेशन का हो गया, व्हाट्सएप का हो गया, इंस्टाग्राम का हो गया, सोशल मीडिया का हो गया, यूट्यूब का हो गया, फेसबुक का हो गया, कोई भी ऐसा काम अगर आप करते हैं तो आपके लिए एक धन वृद्धि आने वाली है, ठीक है। इसके अलावा अगर कोई और करते हैं तो आपको ज़्यादा मिलने के चांसेस कम है। वैसे अगर आप ये सारी जो मैंने अभी बातें बोली है इससे रिलेटेड अगर आप काम करते हैं तो आपको करियर में बहुत अच्छी ग्रोथ मिलेगी, ठीक है। रीजन बिहाइंड की सेक टू इलेवन, मैं यहाँ पे ऊपर अगर आपको दिख रहा हो यहाँ पर लिख देता हूँ, टू इलेवन योग बनता है। आप कहीं भी अगर आप astrology सीख रहे हैं कहीं भी जाकर देख लीजिए टू इलेवन का योग कितना धन देता है। तो थर्ड हाउस में ये योग बनता है। तो आप लोगों का आ, क्योंकि चंद्रमा टेंथ लॉर्ड यहाँ पे बैठा हुआ है, जनवरी के पहले दिन टेंथ लॉर्ड आपके इलेवेंथ में आएगा, तो आपके लिए काफी सारी अपॉर्चुनिटीज लेके आने वाला है पूरे साल भर, ठीक है। पूरे साल की कुंडली को हम आराम से डिस्कस करेंगे। अभी तो हम ये डिस्कस करने वाले हैं कि जनवरी का महीना आपका कैसा जाएगा, तो आपको इतना समझ में आ गया। अब हम देख रहे हैं आपका आपकी सेविंग, ठीक है। यहाँ करियर में तीन चीजें होती हैं। सबसे पहला कर्म, आपका कर्म क्या रहेगा, कर्म से होने वाली सैलरी, ठीक है, और सैलरी से होने वाली सेविंग, ठीक है। तो सेविंग के स्थान पे बुध शुक्र बैठा है, लग्नेश बैठा है, और शुक्र को देखें तो शुक्र भी बैठा है। वाह, क्या अमेजिंग योग बनता है आपकी कुंडली में, ठीक है। ये दोनों योग बहुत धन की वृद्धि होगी आपकी। तुला राशि वालों का एक अच्छा समय शुरू होगा जनवरी से। जितनी आपने मेहनत कर ली पुराने, आ, पुराने 2023 में, जितनी मेहनत करी है, सबका रिजल्ट आपको मिलने वाला है यहाँ पर, ठीक है, जनवरी में। अब हम रिलेशनशिप की बात करते हैं तो रिलेशनशिप में, रिलेशनशिप में आपका गुरु ग्रह बैठा है, शनि का प्रभाव आ रहा है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा, क्योंकि सिक्स्थ लॉर्ड है ना गुरु, तो ये एक अच्छा योग नहीं है। आपको अगर रिलेशनशिप अच्छा रखना है, क्योंकि ये गुरु तो यहाँ पे बहुत पहले से, बहुत पहले से समस्या चल रही है तुला राशि वालों का रिलेशनशिप में, तो आपको गुरु ग्रह के दान करने हैं। गुरु ग्रह के दान क्या होते हैं? जितनी भी पीली कलर की दाल होती है उनको डोनेट करना शुरू करें, केले को डोनेट करना शुरू करें। गुरु ग्रह पुजारी है, महात्मा है, मंदिर के जो पंडित लोग होते हैं वो गुरु है, उनको डोनेट करना शुरू करें, उनको दान दक्षिणा देना शुरू करें, ठीक है। ये जब तक गुरु यहाँ रहेगा जब तक परेशानी करेगा, तो ध्यान रखना है। आप अपने बेडरूम में किसी भी भगवान की तस्वीर ना रखें, ठीक है, रिलेशनशिप के लिए। और गुरु ग्रह क्या है? गुरु ग्रह के लिए आपको जितने भी बड़े एल्डर लोग हैं उनका ध्यान रखना है, जैसे आपके बड़े भाई, ठीक है, उनका ध्यान रखना है, उनकी केयर करनी है। और साथ में गुरु आपके मेंटर्स हैं, जिनको आप मेंटर मानते हो। अब मेंटर चाहे आपका भाई हो, आपके बच्चे हो, आपके पत्नी हो, आपके पिता हो, आपके दोस्त हो, आपके गुरु हो, जो हो, जिसको मेंटर मानते हो, उनको कुछ ना कुछ गिफ्ट देना है आपको, चाहे कुछ दो उनके। अगर आप पैर भी छू लोगे ना तो भी, अगर मान लो आपके छोटे भाई को आप मानते हो, पैर तो नहीं छुओगे, ठीक है, एटलीस्ट उन्हें थैंक्स बोल दो, थैंक यू सो मच, आप मेरी लाइफ में आए। कुछ ऐसी ब्लेसिंग दे दो, कुछ बड़ा सा आपको ऐसा ग्रेटिट्यूड दे दो उन्हें, ठीक है। तो आपके लिए वो एक ऋण है जो यहाँ पर आया, ऋण लेने आया है, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रखना है। और शनि यहाँ पर देख रहा है, देखो, शादी होने, अगर आपकी शादी नहीं हुई है तो शादी होने के योग बनते हैं, ठीक है, शादी होने के योग बनते हैं। और यहाँ पर बाकी सारा मंगल क्योंकि यहाँ पर है तो रिलेशनशिप में तो अड़चने दिख रही है, बिल्कुल क्लियर दिख रहा है, रिलेशनशिप में प्रॉब्लम चल रही है। बाकी जो डिटेल में आपकी पर्सनल कुंडली देखकर पता चलेगा पर्सनल कुंडली में क्या चल रहा है। अगर आपकी पर्सनल कुंडली अच्छी है, पर्सनल कुंडली अच्छी है तो इस गोचर का ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा, पड़ेगा ज्यादा नहीं पड़ेगा। अगर पर्सनल कुंडली भी खराब है, ये भी खराब है, तो रिलेशनशिप में आपको एक पर्सनल गाइडेंस की जरूरत है। आपकी कुंडली के हिसाब से उपाय होंगे और यहाँ के हिसाब से उपाय होंगे। यहाँ के हिसाब से मुझे लगता है आपको गुरु ग्रह का उपाय करना ही चाहिए, ठीक है। I hope आपको समझ में आया, आपके बारे में हमने बताया। तो एंड मैं एक लास्ट में एक बात कहूँगा कि 2024 आप सभी के लिए बहुत अच्छा जाए, बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सभी के लिए। ओके, चलिए, राधे राधे।